Hello students, welcome back in HORT 221 Production Technology for Fruits and Plantation Crop Lecture 4th Mango. इसका भी पार्ट फर्स्ट है जिसमें अपने मैंगो के कल्टीवेशन देखेंगे। पार्ट सेकंड के अंदर मैं इसकी जो प्लांट प्रोटेक्शन मेजर्स हैं, जैसे कोई डिजीज़ है, इंसेक्ट पेस्ट है या फिर फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है, उसको डिस्क्राइब करूँगा। तो लेक्चर जो फर्स्ट है इसमें अपने इसकी जो कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस हैं, जैसे सोयल, क्लाइमेट, जैसे इम्पोर्टेंट कोई भी रिलेटेड पॉइंट है, या फिर मैन्योर, फर्टिलाइज़र, हार्वेस्टिंग तक इतना इसमें अपने कवर करेंगे। Let's start this topic. Important point, botanical name Mangifera indica, जो इसका वानस्पतिक नाम है आम का मैंगीफेरा इंडिका है, ठीक है। इसके अलावा जो आम को bathroom fruit, king of fruits, या फिर नेशनल फ्रूट ऑफ इंडिया कहा जाता है। नेशनल फ्रूट मतलब राष्ट्रीय जो फल है भारत का वो आम है। इसके अलावा इसको बाथरूम फ्रूट भी कह देते हैं। इसके अलावा जो फलों का राजा कहते हैं वो भी आम है। इसकी जो फैमिली है अनाकार्डियसी है। क्रोमोसोम नंबर इसमें 40 होते हैं। ये टेट्राप्लोइड है, ठीक है, और एलो टेट्राप्लोइड है। इसे कभी-कभी एम्फीडिप्लोइड भी बोल देते हैं। ओरिजिन इंडो बर्मा है इसका, और इसमें एडिबल पार्ट, खाने वाला भाग जो होता है मेसोकार्प है। फ्रूट टाइप ड्रूप, जहाँ कभी-कभी इसे स्टोन भी कह देते हैं, जिसका जो फल प्रकार है वो ड्रूप या स्टोन होता है। Mango is climacteric fruit. Mango जो होता है वो क्लाइमेट्रिक होता है, मतलब इसको हार्वेस्ट करने के बाद पकाया जाता है। जहाँ इस ये कह सकते हो कि इसकी जो रेस्पिरेशन रेट होती है तोड़ने के बाद बढ़ जाती है, एकदम से बढ़ जाती है, ठीक। Mango is evergreen fruit plant. Mango जो होता है वो सदाबहार फल वृक्ष है। ये कह लो कि ये इसमें पत्तियां कभी भी नहीं झड़ती। ये दूसरे जो फल वृक्ष होते हैं जो भी टेम्परेट जोन के हैं वो डेसिडस नेचर के होते हैं, जबकि ये एवरग्रीन है, ठीक है। Mango bears fruit terminally on old season growth. आम के अंदर जो बियरिंग होती है, बियरिंग मतलब उसमें जो फूल वाला गुच्छा लगता है, जहाँ फूल फल लगते हैं वो टर्मिनल भाग पे लगते हैं, मतलब बिल्कुल शीर्ष पे लगते हैं आगे निकल के, ठीक है। तो और वो भी पुरानी जो पिछले साल की वृद्धि होती है उस पे, जो पिछले साल वृद्धि हुई थी उसके ऊपर, ठीक है, उसके ऊपर फलन होता है। आम के अंदर कुछ किस्में इसकी अल्टरनेट बियरर होती हैं, मतलब एक साल फल आते हैं, एक साल फल नहीं आते।
जबकि कुछ किस्में इसमें रेगुलर बियरर होती हैं जिसमें फल हर साल आता है। जो अल्टरनेट बियरर होती हैं जिनमें एक साल फल नहीं आता और एक साल फल आता है, उनके अंदर एक साल तो वो वेजिटेटिव ग्रोथ करता है, वृद्धि करता है, दूसरे साल उन शाखाओं पे फलन होता है। जबकि जो रेगुलर बियरर होती हैं उनमें जो वेजिटेटिव ग्रोथ होती है और फ्लोवरिंग होती है वो साथ साथ चलती रहती है, मतलब कुछ शाखाओं पे उसमें फलन होता है, कुछ शाखाएं उस टाइम ग्रोथ कर रही होती हैं, वेजिटेटिव ग्रोथ करती हैं। और नेक्स्ट ईयर और जो शाखाएं ग्रोथ कर चुकी होती हैं, पिछले साल हुई थी ग्रोथ, उन शाखाओं पे तो फ्लोवरिंग होती है, और जो शाखाएं आ, उसकी ग्रोथ नहीं करती, जहाँ उस टाइम फ्लोवरिंग में थी, उनमें ग्रोथ होती है। ठीक है, इसके बाद mature and dry fruit content 6.6 to 90% starch. जो पका हुआ फल होता है उसके अंदर 6.6 से 19% स्टार्च पाया जाता है। Well viable pollen percentage in different varieties. Chausa के अंदर जो वाइबल पोलन है, वाइबल मतलब जीवन जीवित पोलन होते हैं, एक तरीके से कह लो कि जो पोलिनेशन करने लायक होते हैं, उनकी जो परसेंटेज है अलग अलग किस्म के अंदर अलग अलग होती है। जैसे चौसा के अंदर 94.3%, चौसा के अंदर 94.3% पाए जाते हैं वाइबल पोलन। इसके अलावा कृष्ण भोग है, इसके अंदर 91.4%, ठीक है। लंगड़ा जो किस्म है इसके अंदर 90.8%, दशहरी के अंदर 93.2 से लेकर 94% तक वाइबल पोलन पाए जाते हैं, ठीक है, जो पोलिनेशन करने लायक होते हैं, ये कह लो। उसमें से कुछ पोलन वाइबल नहीं होते, जितने भी इसमें से परसेंटेज बच जाती है ना, तो वो पोलन वाइबल नहीं होते, पोलिनेशन लायक नहीं होते। इसके अलावा receptivity of stigma continue for about 72 hours after anthesis. Anthesis first time of opening of any flower, किसी पुष्प का पहली बार खिलना, उससे लेकर मतलब उस फूल के खिलने से लेकर बहत्तर घंटे तक रहती है, मतलब उसमें उस टाइम तक पोलिनेशन हो सकता है, ठीक है, बहत्तर घंटे के अंदर अंदर पोलिनेशन हो सकता है, इसकी मतलब रिसेप्टिव रहती है तब तक स्टिग्मा। इसके अलावा फ्लावर टाइप्स इसमें पैनिकल होता है, जो आम है इसका फ्लावर टाइप पैनिकल है। Sporophytic self incompatibility present in mango, mango के अंदर सेल्फ इनकम्पेबिलिटी पाई जाती है, मतलब इसमें जो पोलन होते हैं वो वायबल होने के पर होते हैं, पर वो पोलिनेशन नहीं कर पाते, अपने ही जो पोलन होते हैं प्लांट के वो अपने ही फल को सॉरी स्टिग्मा को पोलिनेट नहीं कर पाते, वो स्पोरोफिटिक सेल्फ इनकम्पेबिलिटी के कारण होता है, मतलब ठीक है, अलग से इसमें पोलिनाइजर वैरायटियों की ज़रूरत होती है, यूज़ की जाती हैं। Maximum area of mango in UP, जो मैक्सिमम एरिया है क्षेत्रफल है आम का वो उत्तर प्रदेश का है। ज़्यादा जो क्षेत्र है जिसमें कल्टीवेशन सबसे ज़्यादा क्षेत्र में यूपी के अंदर होती है। जो प्रोडक्शन है इसका वो आंध्र प्रदेश का है, मतलब आंध्र प्रदेश के अंदर सबसे ज़्यादा उत्पादन आम का होता है और क्योंकि वहाँ की प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। इसके अलावा अगर विश्व की बात करें तो सबसे ज़्यादा प्रोडक्टिविटी वेनेजुएला की है, ठीक है। विश्व की प्रोडक्टिविटी की बात करें तो वेनेजुएला की होती है। इसके अलावा sex ratio hermaphrodite to male flower, sex ratio मतलब हर्माफ्रोडाइट और मेल फ्लावर का जो रेशियो होता है वो सेक्स रेशियो कहलाता है आम के अंदर। हर्माफ्रोडाइट फ्लावर क्या होते हैं, जिसमें ये कह लो कि एक तरीके के परफेक्ट फ्लावर होते हैं जिसमें मेल और फीमेल दोनों ऑर्गन पाए जाते हैं। जैसे इसमें गाइनोसियम भी प्रेजेंट होगा और एंड्रोसियम, जैसे स्टिग्मा, स्टाइल, ओवेरी ये गाइनोसियम के पार्ट हैं, ठीक है। एंथर, फिलामेंट ये एंड्रोसियम के पार्ट होते हैं। ये दोनों एक ही फ्लावर के अंदर प्रेजेंट होते हैं, वो हर्माफ्रोडाइट फ्लावर कहलाता है। और जबकि इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में एंड्रोसियम कह लो जहाँ मेल फ्लावर भी होते हैं जिसमें ओनली एंथर और फिलामेंट होता है, गाइनोसियम वाले भाग नहीं होते, फीमेल पार्ट उसमें नहीं होता, ठीक है। तो इनका भी रेशियो होता है, ये 2.8 से 24.2% का इसका जो रेशियो होता है, सेक्स रेशियो इसमें, ठीक है। तभी तो आम के अंदर सारे के सारे फूल जो होते हैं वो कुछ तो झड़ जाते हैं और फ्लोवरिंग जो फ्रूट सेट होते हैं बहुत ही कम मात्रा में होते हैं आम के अंदर। एक तो इसके कारण, इसके अलावा स्पोरोफिटिक सेल्फ इनकम्पेबिलिटी भी होती है, इसके अलावा कुछ इसमें पोलन वाइबल भी नहीं होते, इसलिए भी इसमें फ्रूट सेटिंग कम होती है। Perfect flower in Alphonso is six to eleven percent. जो परफेक्ट फ्लावर होते हैं या कह लो कि इसमें जो हर्माफ्रोडाइट फ्लावर होते हैं ओनली सिक्स से लेके छः से लेके ग्यारह प्रतिशत होते हैं। लंगड़ा जो किस्म है have highest perfect flower sixty eight point nine percent. जो लंगड़ा किस्म है आम की उसके अंदर सबसे ज़्यादा परफेक्ट फ्लावर होते हैं, हर्माफ्रोडाइट फ्लावर होते हैं sixty eight point नौ परसेंट, नाइन परसेंट, ठीक है। और लोएस्ट होते हैं जो रुमानी के अंदर होते हैं zero point seven four percent, और रुमानी किस्म के अंदर सबसे कम होते हैं, ये कह लो कि रुमानी के अंदर zero point seven four percent तक परफेक्ट फ्लावर पाए जाते हैं, इसीलिए इसमें फ्रूट सेट बहुत ही कम होता है, ठीक है। India is largest producer of mango. Bharat विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक देश है आम का। लगभग 39% जो विश्व का प्रोडक्शन है वो इंडिया प्रोड्यूस करता है, ठीक है, 39%, ठीक है। In mango flower bud differentiation in October December, but in Dasheri May June and September October. आम के अंदर जो फ्लावर बड डिफरेंशिएशन होता है, इंडक्शन ऑफ फ्लावर बड्स, या कह लो कि फूल वाली कलियों का बनना, जब शुरुआत होती है ये कह लो कि फ्लावर वाली कलियों की, वो अक्टूबर दिसंबर में होती है, ठीक है। उसमें जो फ्लावर मिक्स्ड जो होती हैं वो अलग हो जाती हैं दूसरी बर्ड से।
और दशहरी के अंदर ये मई जून के अंदर होता है, या फिर सितंबर अक्टूबर के अंदर। दशहरी के अंदर दो टाइम में होता है, और जो दूसरी ज़्यादातर किस्में उनमें अक्टूबर, अक्टूबर से दिसंबर के अंदर फ्लावर बड डिफ्रेंशिएशन हो जाता है। Good varieties of mango have T S S of twenty degree Brix. जो अच्छी किस्में होती हैं आम की मानी जाती हैं, उनके अंदर बीस डिग्री ब्रिक्स उसका टोटल सॉल्युबल सॉलिड्स होता है, टी एस एस, ठीक है, टोटल सॉल्युबल सॉलिड्स, कुल विलयक विलायक शायद कुछ ऐसा होता है, इसको कहते हैं हिंदी में, ठीक है। इसके अलावा जो झावीर वैरायटी है आम की, उसमें सबसे ज़्यादा टी एस एस रहता है, उसका सबसे हाईएस्ट टी एस एस है twenty four point eight degree Brix, ठीक है। जाविर वैरायटी सबसे हाईएस्ट होता है, और आम के अंदर ज़्यादातर जो किस्में अच्छी किस्में हैं उनमें बीस डिग्री होता है। अबाउट थर्टी नाइन ये मैंने बता ही दिया। Highest productivity in the world Venezuela, जो सबसे बड़ी सबसे ज़्यादा जो कह लो कि सबसे ज़्यादा जिसकी प्रोडक्टिविटी है देश की, वो वेनेजुएला है। इंडिया के अंदर देखें तो जो एपी है आंध्र प्रदेश, उसकी सबसे ज़्यादा प्रोडक्टिविटी है। वैसे यूपी का सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल में है और आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है। नॉर्थ इंडियन वैरायटीज़ जो उत्तरी भारतीय किस्में हैं, उत्तर भारत में उगाई जाती हैं, अल्टरनेट बियरर होती हैं, मतलब उनमें रेगुलर बियरिंग नहीं रहती, उनमें एक साल फल आता है और एक साल फल नहीं आता। इसके अलावा मोनो एम्ब्रियोनिक होती हैं, मतलब उसमें जो भ्रूण होता है बीज के अंदर वो एक भ्रूण पाया जाता है, ठीक है। आगे मैं पिक्चर भी शो करूंगा कि कैसे होता है। इसके अलावा सेल्फ इनकम्पेटिबल होती हैं, मतलब उनमें सेल्फिंग नहीं होती, इनमें स्पोरोफिटिक सेल्फ इनकम्पेबिलिटी पाई जाती है, मैंने पहले भी बताया था, पर नॉर्थ इंडियन वैरायटी में ज़्यादा होती है ये। इसके अलावा साउथ इंडियन वैरायटीज़ जो हैं वो रेगुलर बियरर होती हैं, मतलब हर साल उनमें फलन होता है। इसके अलावा पॉली एम्ब्रियोनिक होती हैं, मतलब इसमें जो भ्रूण होता है एक बीज के अंदर दो होते हैं, मतलब मैं अगर सिंपल भाषा में समझाना चाहूँ तो ये कह लो कि अगर उसका बीज उगाया जाए तो उसमें से दो पौधे एक साथ निकलेंगे, ठीक है, वो पॉली एम्ब्रियोनिक। मोनो का मतलब एक बीज उगाया तो एक ही पौधा उगेगा, ठीक है। जहाँ ये कह लो कि उसके अंदर दो गुठलियाँ होती हैं अंदर वाली, जो गिरी रहती है वो दो होती हैं पॉली एम्ब्रियोनिक के अंदर, मोनो एम्ब्रियोनिक के अंदर एक ही होती है, ठीक। इसके अलावा पोलिनेटर जो मेन पोलिनेटर है, पोलिनेटिंग एजेंट कह लो, जिससे पोलिनेशन होता है, एक का वाहक है, वो हाउस फ्लाई है, ठीक है। इसमें जो गृह मक्खी होती है वो पोलिनेशन की प्रोसेस को पूरा करती है। जैसे किसी के अंदर हनी बीज होती हैं, किसी के अंदर चमगादड़ हैं, किसी के अंदर एलिफेंट, वैसे ही हाउस फ्लाई होती है इसमें। बेस्ट पोलिनाइजर वैरायटी है जो इसकी बॉम्बे ग्रीन है, जिसका vitamin C, highest vitamin C पाया जाता है, जिसके अंदर पोलिनाइजर मतलब इसमें जो पोलन्स बनते हैं बहुत ही अच्छी क्वालिटी के और हर वैरायटी के साथ कंपेटिबल होते हैं, पोलिनेशन करने लायक होती है, ठीक है। इसके अलावा मैच्योरिटी इंडाइसेस, अल्फेंजो मैच्योरिटी इंडाइसेस क्या होती हैं? परिपक्वता सूचकांक। जैसे ही आपने किसी किस्म को आ, आ, कह लो कि वैसे भी ये क्लाइमेट्रिक फ्रूट है, जब फल पूरी तरह से मैच्योर हो जाता है, पक जाता है, ठीक है, अपना साइज़ पूरा ले लेता है, तब उसको उसको तोड़ लिया जाता है और उस टाइम उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी चेक की जाती है। और भी वैसे बहुत से सिम्टम्स होते हैं या कह लो कि मैच्योरिटी इंडाइसेस होते हैं जिनसे पता लगता है कि ये मैच्योर हो गया, अब इसको तोड़ लेना चाहिए। तो इसके अलावा एक इसमें स्पेसिफिक ग्रेविटी भी होती है कि जिससे नोट किया जाता है कि इस टाइम फल में पूरी तरह से पक गया है, अब इसको अगर पकाएंगे तो ये एक पकने के बाद बिल्कुल जब तक कंज्यूमर तक पहुंचेगा बहुत ही अच्छी क्वालिटी का बन चुका होगा, खाने लायक हो जाएगा। ठीक है, अगर आपने उसको पहले तोड़ लेते हैं इससे तो फल की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं रहती जब तक कि वो कंज्यूमर तक पहुंचता है, मतलब बहुत ही अच्छे तरीके से वो पर, पर उसका जो आ, कह लो कि पकाव नहीं होता, बहुत ही अच्छे तरीके से वो पकता नहीं है। ठीक है, जो अल्फेंजो की स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है 1.01 से 1.02 होती है अल्फेंजो की। इसके अलावा ये कई बार क्वेश्चन जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं वहाँ भी पूछा जाता है कि अल्फेंजो की कितनी होती है स्पेसिफिक ग्रेविटी, तो दशहरे की स्पेसिफिक ग्रेविटी 1.0 होती है। ठीक है, इसके अलावा V H T vapour heat treatment, ठीक है, V H T vapour heat treatment for fruit flies and stone weevil के लिए ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। ठीक है, आम के अंदर जो गुठली होती है उसके अंदर एक फ्लाइज कह लो या एक जो जब कच्चा होता है फल उस टाइम उसमें अंडे दे देती है और उसके अंदर ही वो बनने स्टार्ट हो जाती है, मतलब मैच्योर हो जाती है, एडल्ट बन जाती है और उसके अंदर से जो सारा लार्वा निकलने के बाद वो सारा का सारे अंदर से बीज को और पल्प को खा जाता है। तो उसके ट्रीटमेंट के लिए, क्योंकि वो तो अंदर है, अपने आप ऊपर से अगर कोई ट्रीटमेंट करेंगे, कोई दवाई का छिड़काव करेंगे तो वो मरेगी नहीं, तो इसके लिए क्या किया जाता है, वेपर हीट ट्रीटमेंट किया जाता है। जब अपने किसी फल को बाहर भेजना होता है, एक्सपोर्ट करना होता है विदेशों में, तब इसमें क्या कहते हैं कि वेपर हीट ट्रीटमेंट दिया जाता है पहले। ठीक है, क्वारंटाइन बहुत से इसमें नियम बने हुए हैं कि अपने अगर विदेश में किसी चीज़ को भेज रहे हैं तो वहाँ पे वो चीज़ स्प्रेड ना हो, वो बीमारी फैले ना, वो कीड़ा फैले ना। तो वहाँ पे पिछले कई साल पुरानी बात है, वहाँ से आम की जो एक्सपोर्ट थी वो वापस आ गई थी, एक्सपोर्ट किए थे वो वापस आ गए थे, इसी कारण कि उसमें कहा था कि उनके इसमें इन्फेक्शन है फ्रूट फ्लाइज़ का, मतलब उनने विदेशों में भारत के फल बाहर नहीं गए थे, वो सारे के सारे वापस आ गए थे कि भाई आपके बेकार फल है, हमारे देश में इसको हम खाएंगे नहीं क्योंकि इसमें इसका कंटामिनेशन है, आपने इसको जहाँ तो इसका इलाज करके भेजो, ठीक है, ऐसे नहीं हम इसको रखेंगे। तो उसमें फ्रूट फ्लाइज़ का अटैक था।
तो वेपर हीट ट्रीटमेंट उसके लिए यूज़ किया जाता है। एक तरीके की भाप के अंदर फलों को कुछ टाइम तक रखते हैं जिससे कि वो गर्म हो जाते हैं अंदर से और फ्लाइज होती हैं जहाँ उसकी लार्वा होती है वो मर जाती है। टू क्रॉप्स और two time bearing in mango in Kanyakumari Tamil Nadu. मतलब एक साल के अंदर हमेशा ज़्यादातर फल वृक्षों के अंदर एक बार ही फलन लिया जाता है, पर आम के अंदर कन्याकुमारी डिस्ट्रिक्ट के अंदर आम की दो किस्में एक ही ईयर के अंदर ली जाती हैं, मतलब दो बार साल के अंदर फलन होता है वहाँ पे, जो वहाँ की किस्में हैं उनके अंदर, ठीक है, आम्रपाली के अंदर। वैसे Bruns and Prayag in 1911 at Pune start hybridization work on mango. Bruns और प्रयाग ने सबसे पहले इंडिया के अंदर जो हाइब्रिड या संकर किस्मों का जो के ऊपर काम करना स्टार्ट किया था 1911 के अंदर, ब्रून्स और प्रयाग, ठीक है। इसके अलावा caging technology of breeding was used in mango by doctor R N Singh. और जो केजिंग टेक्निक है ब्रीडिंग की, ठीक है, हाइब्रिडाइजेशन वर्क करने के लिए, वो डॉक्टर आर एन सिंह ने सबसे पहले स्टार्ट की थी इंडिया के अंदर। इसके अलावा spongy tissue was first observed by Cheema and Dhani in 1934। और स्पंजी टिश्यू आम के अंदर एक फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है, ठीक है, वो आगे मैं बताऊंगी स्पंजी टिश्यू होता क्या है। चीमा और धानी ने सबसे पहले इसे ऑब्जर्व किया था इंडिया के अंदर 1934 के अंदर। Black tip was first observed in 1909 by Woodhouse. जो ब्लैक टिप है, काला धब्बा भी कह देते हैं, ये भी मैं पीछे आगे बताऊंगा तुम्हें क्योंकि ये भी एक फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है, ठीक है। ये 1909 के अंदर वुड हाउस ने इसे ऑब्जर्व किया था सबसे पहले 1909 के अंदर। फिर इसके बाद sweetest variety of mango is Chausa. आम की जो सबसे मीठी किस्म है वो चौसा है, दूसरी किस्मों से बहुत ही ज़्यादा मीठी होती है Chausa. Rumani apple shaped variety है। रोमानी की जो शेप होती है आम जैसी नहीं होती, थोड़ी ये आ, सेब से मिलती जुलती होती है। सीडलेस वैरायटी है जो आ, इसकी, वैसे तो ये कह सकते हो कि सीडलेस है पर उसमें सीड बनता है, बहुत ही छोटा सीड होता है, इसीलिए इसको सीडलेस नाम दे दिया। सिंधु जो वैरायटी, सिद्धू वैरायटी है वो रत्ना और अल्फंजो का क्रॉस है, रत्ना और अल्फंजो का क्रॉस है। उसमें जो स्टोन होता है लगभग थ्री परसेंट टोटल फ्रूट वेट का होता है, मतलब जो कितना भी फल है, ठीक है, बड़ा, उसमें से अगर सौ ग्राम का बीज है तो उसमें तीन ग्राम उसका बीज होगा। स्टोन वेट जो होता है लगभग सिक्स पॉइंट सेवन फाइव ग्राम होता है। स्टोन का जब उसके जो बीज का वेट होता है वो सिक्स पॉइंट सेवन फाइव ग्राम ही होता ओनली। इसके अलावा पल्प उसमें एटी थ्री परसेंट तक उसमें पल्प होती है।
ठीक है। पल्प से स्टोन का जो रेशियो होता है 26.1 का होता है, छब्बीस अनुपात एक, ठीक है। पल्प 26% या कह लो 26 भाग और एक भाग उसमें, अ, स्टोन का होगा। रिजल्ट फ्रॉम स्टेनोस्पर्मोकार्पिक पार्थेनोकार्पी, जो इसमें भी छोटा बनता है, ये कारण स्टेनोस्पर्मोकार्पिक पार्थेनोकार्पी है। पार्थेनोकार्पी डेवलपमेंट ऑफ, अ, जो विदाउट पॉलिनेशन के डेवलपमेंट होता है फ्रूट का, एम्ब्रियो का, वो चीज़ है, ठीक है। इसके अलावा climate, it can cultivated in tropical and sub tropical conditions. जो आम उगाया जाता है ट्रॉपिकल से लेकर सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट के अंदर इसकी कल्टीवेशन की जाती है और लगभग 1400 मीटर समुद्र तल से लगभग 1400 मीटर तक की ऊंचाई तक इसको कल्टीवेट किया जाता है। There should not high humidity, not be high humidity, rain और फॉरेस्ट ड्यूरिंग फ्लावरिंग। जो, अ, फ्लावरिंग के समय, पुष्पन के समय बहुत ही ज़्यादा वातावरण में ह्यूमिडिटी नहीं होनी चाहिए, ना ही बरसात होनी चाहिए, ना ही उस टाइम पाला पड़ना चाहिए, ठीक है। ये उसको हार्म करता है अगर फ्लावरिंग के time. The temperature between 24 and 27 degree Celsius is ideal for its cultivation. जो टेम्परेचर है लगभग 24 से 27 के बीच में रहना चाहिए, ठीक है, कल्टीवेशन के लिए। इसके लिए एनुअल रेनफॉल लगभग 25 सेंटीमीटर से 250 सेंटीमीटर इसकी कल्टीवेशन के लिए पर्याप्त रहती है। Soil, mango grown in all soil with good depth, मतलब एक तो ये गहरी जड़ वाली फसल है तो ज़मीन गहरी होनी चाहिए, लगभग लगभग 180 सेंटीमीटर कम से कम गहरी होनी चाहिए, ठीक है। And drainage except black cotton soils, मतलब उसमें ड्रेनेज की फैसिलिटी भी अच्छी होनी चाहिए। मैंगो की कल्टीवेशन ब्लैक सॉइल में नहीं करते, हर प्रकार की मिट्टी में उगाई जा सकती है, एक काली मिट्टी को छोड़कर। और वैसे जो भी मिट्टी में उगाओगे उसकी डेप्थ अच्छी होनी चाहिए और उसमें ड्रेनेज की फैसिलिटी अच्छी होनी चाहिए, जल निकासी की व्यवस्था अच्छी होनी चाहिए। ऑप्टिमम पीएच है जो मिट्टी का लगभग 5.5 से 7 के आसपास होना चाहिए पीएच मिट्टी का। Alluvial and lateritic soil is good, alluvial हो या फिर लेटेरेटिक हो बहुत ही अच्छी रहती है इसकी कल्टीवेशन के लिए। It can can not tolerate saline conditions, saline condition को ये टॉलरेंट नहीं करती फसल, मतलब उसमें इसको कल्टीवेट नहीं किया जा सकता। इसके अलावा रूट स्टॉक्स, जो इस बार अपना कोर्स है इसमें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस है रूट स्टॉक की, उसने अलग से एक इम्पोर्टेंस ऑफ रूट स्टॉक के नाम से भी आगे टॉपिक दिया हुआ है सिलेबस के अंदर। तो हर किसी फसल का जितने भी अपने फ्रूट क्रॉप हैं जिनके अंदर भी रूट स्टॉक यूज़ होते हैं उनके अपने को पढ़ने बहुत ज़रूरी है, पता भी होना चाहिए कि ये रूट स्टॉक इसमें यूज़ होता है। तो Indian poly embryonic root stocks हैं जो इंडिया के अंदर, ठीक है, बहुभ्रूणता वाले रूट स्टॉक हैं। बपाकी है, चंद्रकरण है, गोवा है, ओलर है, क्रूकन है, सोलन है, मूल गोवा, बेलेरी, बेलाई कोलम्बन, लीलेश्वर ड्वार्फ, ये poly embryonic, Indian poly embryonic root stocks हैं। इसके अलावा इंट्रोड्यूस्ड पॉली एम्ब्रियोनिक रूट स्टॉक हैं जो विदेशों से इंट्रोड्यूस किए गए हैं, जैसे एप्रीकोट है, सिमोंड है, हिंग्स है, पिको, साबरी, स्ट्रॉबेरी, कोम्बोडियाना, टर्पेटाइन, काराबाओ, इसके अलावा साइगोन, ये विदेशी हैं, ठीक है। इसके अलावा साल्ट रेजिस्टेंट रूट स्टॉक, जहाँ पे साल्ट वाली प्रॉब्लम रहती है उनके लिए क्रूकन, मुवदन, नकारे अच्छे रूट स्टॉक हैं। इसके अलावा रोमानी, कुछ रूट स्टॉक ऐसे हैं जो ड्वार्फिंग इफेक्ट डालते हैं जिनको यूज़ किया जाता है, जैसे Rumani is use for dwarfing effect in Dasheri. Dasheri अपने आप में बहुत ही बड़े किस्म है जो बहुत ही ज़्यादा साइज़ लेता है पेड़ इसका, तो रोमानी को यूज़ किया जा सकता है दशहरी के अंदर ड्वार्फिंग इफेक्ट डालने के लिए। इसके अलावा ओलोर है, ड्वार्फिंग इफेक्ट ऑन लंगड़ा और हिमसागर। लंगड़ा जो हिमसागर है उसके ऊपर ये ड्वार्फिंग इफेक्ट डालता है, अगर ओलोर को रूट स्टॉक यूज़ किया जाता है तो छोटा बन जाता है पौधा, बौना पौधा तैयार होता है। इसके अलावा बलाई कोलम्बन जो है for dwarfing effect in Alphonso. Alphonso के अंदर अगर अपने अल्फेंजो को चाहते हैं कि अपना साइज़ ज़्यादा ना हो अल्फेंजो के पेड़ का, तो बलाई कोलम्बन को रूट स्टॉक के लिए यूज कर लिया जाता है। इसके अलावा कुछ वैरायटीज़ हैं इसकी। नॉर्थ इंडियन वैरायटीज़ में दशहरी, लंगड़ा, चौसा, बॉम्बे ग्रीन, ये नॉर्थ इंडियन वैरायटीज़ हैं, उत्तरी भारत की किस्में। और साउथ इंडियन वैरायटीज़ जो साउथ इंडिया में कल्टीवेट होती हैं, बेंगलोरा, नीलम, स्वर्ण रेखा, पायरी, बैंगनपल्ली, मूल गोवा, बादामी, ये किस्में साउथ इंडिया में और रेगुलर बियरर भी हैं। ईस्ट इंडिया के अंदर हिमसागर, फजली, जरदालू, कृष्ण भोग, गुलाब खस, ठीक है, ईस्ट इंडिया के अंदर। इसके अलावा वेस्ट इंडिया के अंदर अल्फांजो, पायरी, केसर, राजापुरी, मूल कुरड़, और इसके अलावा जामादर, ये किस्में उगाई जाती हैं। पॉपुलर वैरायटीज़, इसके अलावा और भी बहुत सी पॉपुलर वैरायटी हैं जिनकी कुछ खासियत भी है, जैसे अल्फांजो है, most popular variety of Indian India, susceptible to spongy tissue, it has export quality. Alphonso exported variety है जिसको एक्सपोर्ट किया जाता है। इसके अलावा केसर है, गुलाब खास है, कुछ किस्में एक्सपोर्ट की जाती हैं। तो मोस्ट पॉपुलर वैरायटी है इंडिया की, पर इसमें स्पंजी टिश्यू की सबसे ज़्यादा मेन प्रॉब्लम रहती है, मतलब फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर जो स्पंजी टिश्यू है इसमें सबसे ज़्यादा होता है। इसके अलावा बैंगनपल्ली है, main commercial variety of AP, Banganapalli सबसे ज़्यादा एपी के अंदर कल्टीवेटेड होती है, सबसे ज़्यादा एरिया इसी का है। Bombay green earliest variety of North India, मतलब अगेती है नॉर्थ इंडिया के अंदर सबसे पहले आ जाती है। It is called Malda in UP, UP के से मालडा कहते हैं, और सहरोली इन दिल्ली, दिल्ली के अंदर इसे सहरोली नाम से जाना जाता है। याद रखना, कई बार ये नाम भी पूछे जाते हैं, बॉम्बे ग्रीन को यूपी में कहा जाता है, तो मालदा और दिल्ली के अंदर Sahrauli. Chausa sweetest variety of mango, जो चौसा है आम की सबसे मीठी किस्म है। Dasheri most popular variety of North India, दशहरी नॉर्थ इंडिया की सबसे फेमस किस्म है। फजली लेट मैच्योरिंग वैरायटी, ठीक है, फजली लेट मैच्योर होती है, जैसे अगेती किस्म थी एक, एक ये पिछेती किस्म है। Kesar it has good processing quality. Kesar किस्म के अंदर जो इसमें प्रोसेसिंग करते हैं आगे, जैसे कोई इसका जूस बनाना है, यानी कि आप पीते हो बंद डिब्बे वाला वैसा, जहाँ इससे आम पापड़ बनाना है, तो वो इसी से ये ज़्यादातर यूज़ होने वाली किस्म है प्रोसेसिंग के अंदर, ठीक है। इसके अलावा Langra, it has characteristic turpentine flavour, most prone to fruit drop. Langra किस्म के अंदर एक स्पेशल स्मेल देता है, स्मेल कह लो जहाँ एक स्पेशल खुशबू होती है इसकी। जब अपने लंगड़ा की किस्म का फल खाते हैं ना, तो इसमें से एक स्पेशल खुशबू आती है कि वो उसको इंडिकेट करती है कि ये लंगड़ा किस्म है, ठीक है। तो फ्रूट ड्रॉप वाली समस्या इसमें सबसे ज़्यादा है, फ्रूट ड्रॉप होता है इसके अंदर, एक फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है, फ्रूट ड्रॉप सबसे ज़्यादा होता है। इसके अलावा निरंजन है, वो ऑफ सीजन बेरर है, मतलब जब दूसरी किस्में फल नहीं दे रही होती तो ये फलन में होती है उस टाइम, बेमौसमी फसल इससे पैदा होती है, ये कह लो एक तरीके से, ठीक है। दूसरे टाइम में ये फल देती है। नीलम बेस्ट कॉम्बिनर वैरायटी, बेस्ट नीलम क्या होता है कि दूसरी किस्मों के साथ अगर क्रॉस करना है, नई किस्में तैयार करनी है, तो अच्छी कॉम्बिनर किस्म है, कॉम्बाइन हो जाती है। Ideal for long transport two crop in a year. Neelam जो कन्याकुमारी डिस्ट्रिक्ट में मैंने बताया था, नीलम के अंदर दो साल में दो बार फलन लेते हैं वो। और इसके अलावा लंबे दूरी पर अगर इसको ट्रांसपोर्ट करना है उसके लिए भी ये बेस्ट किस्म है। इसके अलावा रोसिका म्यूटेंट वैरायटी है आम की, ठीक है, म्यूटेंट मतलब उत्परिवर्तन से तैयार किस्म है रोसिका, कई बार पूछ लेते हैं, याद रखना। इसके अलावा मधुलिका है, most precocious cultivar of mango, मतलब बहुत ही ये कह लो कि नाजुक किस्म है। लाल सिंदूरी है, powdery mildew resistant variety of mango, मतलब पाउडरी मिल्ड्यू से रेजिस्टेंट वैरायटी पूछे तो लाल सिंदूरी है। इसके अलावा रोमानी एप्पल शेप्ड मैंने पहले बताया था। अक्षय, ये नई किस्म निकली हुई है, सिलेक्शन फ्रॉम दशहरी, दशहरी से सिलेक्शन करके निकाली हुई है। इसके अलावा रेगुलर बेरर वैरायटीज़ जो रेगुलर बेयरिंग में रहती हैं, नीलम, गुलाब खस, हिमसागर, पायरी, तोतापुरी, ये किस्में रेगुलर बेयरिंग वाली किस्में हैं। इसके अलावा ऑफ सीजन में एक तो मैंने निरंजन बताया था, वही है। इसके अलावा मधुलिका किस्म भी ऑफ सीजन बेयरिंग करती है। इसके अलावा एक्जोटिक कलर वैरायटीज़ कल्टीवार्स जैसे टॉमी एटकिन है, जिलेटी है, हेडन है, सनेसेंस सनेसेशन है, यूली है, ये किस्में एक्जोटिक कलर्ड वैरायटी हैं, मतलब अलग से कलर हैं इनमें। इसके अलावा Mulgoa is a mother of all coloured coloured cultivar of mango and useful for making preserve. जो मुरब्बा बनाने के लिए किस्म सबसे अच्छी है वो मूलगोआ है। और जितनी भी कलर किस्में हैं जिनमें आम में कलर आता है, लाल आता है और येलो आता है, उनका सबका ये कह लो कि पेरेंट है ये मूलगोआ।
ठीक है, इसी से निकली हुई हैं। इसके अलावा हाइब्रिड किस्में हैं इसकी, मलिका, ठीक है, नीलम और दशहरी का क्रॉस है, रेगुलर बियरिंग में आती है और हाईएस्ट विटामिन ए होता है मलिका के अंदर। इसके अलावा अमरपाली है, दशहरी और नीलम का क्रॉस है और ड्वार्फ किस्म है, बौनी किस्म है और suitable for high density planting के लिए भी सूटेबल है। अमरपाली बौनी किस्म है, ठीक है, और हाई डेंसिटी प्लांटिंग के लिए सूटेबल होती है। और इसमें जो प्लांटिंग डिस्टेंस रखा जाता है इसकी प्लांटिंग के लिए 2.5 इंटू 2.5 मीटर स्क्वायर, ठीक है, पौधे से पौधे और लाइन से लाइन की दूरी बहुत ही कम रखी जाती है, नहीं तो आम ज़्यादातर किस्में हैं उनमें 8 से 10 मीटर की दूरी पे इनको कल्टीवेट करते हैं। इसके अलावा रत्ना है, नीलम इंटू अल्फांजो, ठीक है, रेगुलर बियरर है और स्पंजी टिश्यू फ्री है। इसमें पल्प जो होती है 78.62% होती है। इसके अलावा सिंधु है, रत्ना इंटू अल्फांजो का क्रॉस है, मैंने सिंधु के बारे में पहले भी बता दिया आपको, ठीक है, सीडलेस वैरायटी है, 26 और 1 अनुपात में इसका पल्प और सीड का रेशियो होता है। इसके अलावा अर्का पुनीत है, Alphonso into Banganapalli spongy tissue free है। अर्का अरुणा है, बेंगलोरा सॉरी बैंगनपल्ली इंटू अल्फंजो और ड्वार्फ किस्म है, ये भी एक स्पंजी टिश्यू फ्री है, मतलब स्पंजी टिश्यू वाली प्रॉब्लम इसमें नहीं होती। इसके अलावा अर्का अनमोल है, अल्फंजो इंटू जनार्दन पसंद, स्पंजी टिश्यू फ्री, इसमें भी स्पंजी टिश्यू वाली जो समस्या नहीं आती। इसके अलावा अर्का नील किरण है, अल्फंजो इंटू नीलम का क्रॉस है और स्पंजी टिश्यू फ्री है। इसके अलावा मंजीरा है, रोमानी इंटू नीलम का क्रॉस है। इसके अलावा प्रभा शंकर है, बॉम्बे ग्रीन इंटू कलापड़ी का क्रॉस है। पूसा सूर्य है, इसके अलावा पूसा अरुणिमा है, अल्फ अमरपाली इंटू सनेसन सॉरी सेंसेशन यूएसए की किस्म है, उसका क्रॉस है। इसके अलावा साई सुगार्था, ये तोतापुरी इंटू केसर का क्रॉस है, रेगुलर बियरर है, माल फॉर्मेशन भी इसमें समस्या नहीं है और सुटेबल फॉर पल्पिंग। माल फॉर्मेशन में भी एक फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर भी है, एक बीमारी भी है और एक इंसेक्ट के कारण भी होता है। तो ये अपने उसमें आगे प्लांट प्रोडक्शन वाले जो सेकंड अपना आम का होगा उसमें इसमें देखेंगे। इसके अलावा प्रोपोगेशन, ठीक है, प्रोपोगेशन से पहले मैं बता दूं मोनो एम्ब्रियोनिक और पॉली एम्ब्रियोनिक मैंने पहले भी बताया था, मैं आगे पिक्चर में शो करूंगा। जो पहले वाली पिक्चर में शो हो रहा है एक नंबर पे एम्ब्रियो, ठीक है, वो सिंगल एम्ब्रियो है, दूसरे वाले में डबल एम्ब्रियो है, दिखाई दे रहा होगा ऊपर एक चढ़ा हुआ और होता है। पॉली एम्ब्रियोनिक ऐसा होता है, अंदर से जो गिरी होती है ऐसी होती है, इसमें दो पौधे तैयार हो जाएंगे एक साथ, और मोनो एम्ब्रियोनिक में एक। Mango is commercially propagated by veneer grafting, approach grafting जिसको इनार्चिंग कहते हैं, ठीक है, अप्रोच ग्राफ्टिंग मतलब इनार्चिंग। इसके अलावा सॉफ्ट वुड ग्राफ्टिंग। इसके अलावा एक और यूज़ होता है इसमें एपिकोटाइल ग्राफ्टिंग, आम के अंदर एपिकोटाइल ग्राफ्टिंग भी होती है, ठीक है। और June to September October is best for grafting. Grafting के लिए जो टाइम सुटेबल है जून से लेकर सितंबर अक्टूबर तक इसमें ग्राफ्टिंग करते हैं। पॉली एम्ब्रियोनिक सीडलिंग्स जो होती हैं उनको ज़्यादातर यूज़ किया जाता है।
ठीक है, रूट स्टॉक के लिए यूज किया जाता है ज़्यादातर। और तोतापुरी रेड स्मॉल ऑलर और ड्वार्फिंग रूट स्टॉक्स, इसके अलावा तोतापुरी है, रेड है या फिर ऑलर है, इनको ज़्यादातर रूट स्टॉक के लिए यूज़ करते हैं क्योंकि ये एक ड्वार्फिंग इफेक्ट, ज़्यादातर ये ड्वार्फिंग इफेक्ट डालते हैं, पौधे को स्ट्रक्चर को कम कर देते हैं, छोटा कर देते हैं इसलिए। ठीक है, पहले वीनियर ग्राफ्टिंग कैसी होती है देख लो पिक्चर। ठीक है, साइड में कट लगा के वी शेप का और पेंसिल की तरह तीखा करके जो साइन होता है उसको इंसर्ट किया जाता है। अप्रोच ग्राफ्टिंग कह लो या इनार्चिंग, पौधे तक पहुंचाना सेकंड पिक्चर में। थर्ड में सॉफ्ट वुड ग्राफ्टिंग, जब उसमें पत्तियां कॉपरी रंग की होती हैं उसके ऊपर ग्राफ्ट किया जाता है, ठीक है, शाखा को। ये अपने मेथड पहले पढ़ चुके हैं। इसके बाद land preparation and planting. Land should be ploughed to proper tilth. Pits of 90 into 90 into 90 centimeter are dug at spacing of 8 to 10 meter. Pits may be filled with FYM. जो पहले अच्छे तरीके से जो खेत है उसकी जुताई कर लेते हैं, उसके बाद जो खड्डे खोदे जाते हैं वो 90 क्यूबिक सेंटीमीटर आकार के खोदे जाते हैं, मतलब 90 गहरे, 90 चौड़े और 90 ही लंबाई में। ठीक है, लगभग एक मीटर भी कह, एक मीटर के भी कह सकते हो, एक एक मीटर के खड्डे खोदे जाते हैं। और इसमें जो प्लांटिंग डिस्टेंस रखा जाता है, वैसे तो किस्मों वाइज रखा जाता है, जैसे कुछ ड्वार्फ किस्में उनमें 2.5 इंटू टू पॉइंट फाइव भी रखा जाता है, पर कुछ किस्मों में ज़्यादातर जो इसकी किस्में हैं मैक्सिमम उनमें 8 से लेकर 10, मतलब एट इंटू एट या फिर टेन इंटू टेन जो स्पेसिंग है वो रखी जाती है। और खड्डों को खोदने के बाद उसे एफ वाई एम से भर दिया जाता है। ठीक है, गर्मी के अंदर सीज़न के अंदर इसके खड्डे खोदते हैं, उसके बाद खड्डों को एक आध महीना हवा लगने के बाद, धूप लगने के बाद खड्डों को अच्छे गोबर की खाद और मिक्सचर से भर देते हैं। इसका planting is done during rainy season. Graft union should be keep at least six inch above the soil at planting. और जो इसमें प्लांटिंग करते हैं, ठीक है, रेनी सीजन के अंदर करते हैं। रेनी सीजन समझ गए होगे, मानसून के टाइम इसमें प्लांटिंग करते हैं। उस समय जो ग्राफ्ट यूनियन होती है, जहाँ से पौधे के अंदर ग्राफ्टिंग की हुई होती है, उसे ज़मीन से छः इंच, कम से कम छः इंच ऊपर रखा जाता है, भाई वो मिट्टी के टच में नहीं आनी चाहिए। ठीक, staking should be done and watering soon after planting. इसके अलावा पौधे को एक स्टिक का सहारा दे दिया जाता है, तने को सहारा दे दिया जाता है कि वो सीधा रहे और ग्रोथ भी सीधी करे। ठीक है, इसके अलावा उसमें जल्द उसके बाद लगाने के बाद तुरंत बाद पानी दे दिया जाता है पौधे को। Planting system such as square, quinix and triangular system के हिसाब से प्लांटिंग की जाती है। प्लांटिंग का कोई भी मेथड हो उसको अडॉप्ट कर लिया जाता है अपने क्षेत्र के हिसाब से उस प्लांटिंग मेथड को। जैसे कोई वर्गाकार विधि में प्लांटिंग कर रहा है, कोई क्विनिक्स सिस्टम जो पंचभुजाकार विधि है उससे प्लांटिंग कर रहा है, कोई जो त्रिभुजाकार विधि है उससे प्लांटिंग कर रहा है, वो आप अपनी लोकेलिटी के हिसाब से चयन कर लिया जाता है। मैन्योर और fertiliser, fertiliser are applied twice in the year.
जो फर्टिलाइज़र दिए जाते हैं, खाद दी जाती है, वो साल में दो बार देते हैं। एक तो बिगनिंग ऑफ मानसून, ठीक है, एक post monsoon. Beginning of monsoon June July, post monsoon सितंबर अक्टूबर, ठीक है, दो बार दो डोज के अंदर देते हैं। जो इसमें खाद दी जाती है टेन किलो, एक साल का जो पौधा होता है पहले साल दस किलो गोबर की खाद, two point five K G bone meal हड्डियों का चूरा, ठीक है, ढाई किलो। इसके अलावा वन के जी पोटेशियम सल्फेट एक किलो पहले साल। उसके बाद हर साल इसमें पाँच किलो गोबर की खाद बढ़ा दी जाती है, मतलब हर साल, जैसे ये पहले साल दस किलो थी, अगले साल पंद्रह, फिर अगले साल बीस, ऐसे। तो हर साल इसकी जो मात्रा होती है उसको जो एफ वाई एम की है पाँच kilo, zero point five K G bone meal और जो पोटेशियम सल्फेट है zero point four percent potassium sulphate हर साल बढ़ाया जाता है लगभग दस साल तक। और जो बियरिंग ट्री होता है, मतलब ये कह लो कि पाँचवें छठे साल से बाद, छठे सातवें साल से बाद की जो बात होती है, इकोनॉमिक यील्ड देने स्टार्ट हो जाता है जहाँ, तब इसमें लगभग सौ ग्राम यानी कि एक किलो नाइट्रोजन, पाँच सौ ग्राम फास्फोरस और एक किलो जहाँ सौ हज़ार ग्राम पोटेशियम जहाँ कह लो कि के टू ओ हर साल हर पौधे, प्रत्येक पौधे को दिया जाता है। अलग अलग पौधे के हिसाब से देते हैं, क्योंकि इसमें जो किया जाता है ब्रॉडकास्टिंग तो करते नहीं है, पौधे के आसपास एक बैंड के अंदर फर्टिलाइज़र दिए जाते हैं, ठीक है। It is better always to apply organic manure during October. और जो ऑर्गेनिक मैन्योर होते हैं जैसे गोबर की खाद है या कंपोस्ट है, आप उसे अक्टूबर के अंदर देनी चाहिए। Manure should be applied in a small trench dug from about 1.5 to 2 metre from the trunk up to the drip line. जो ड्रिप इसमें खाद दी जाती है, इसमें एक चारों तरफ पौधे के एक ट्रेंच बना ली जाती है, नाली बना लेते हैं लगभग लगभग डेढ़ से दो मीटर के रेशियो के अंदर, ठीक है, पौधे से लगभग तने से लेके तो, और उसके अंदर जो ये भी कह सकते हो कि ड्रिप लाइन के अंदर रहनी चाहिए, मतलब उसमें नमी बनी रहनी चाहिए उन उस क्षेत्र के अंदर, वहाँ पे उसमें खाद देते हैं। Irrigation should be done if no rain. अगर बरसात नहीं होती उस टाइम जैसे आपने खाद दी, तो उस समय आपको सिंचाई कर देनी चाहिए जिससे कि वो पौधे तक पहुंच सके खाद। Irrigation irrigation should be according to the soil and weather condition. जो सिंचाई की जाती है वो मिट्टी के प्रकार के ऊपर और कंडीशन जो एनवायरमेंटल कंडीशंस है उसके ऊपर डिपेंड करती है। मतलब बरसात हो रही है तो आपको पानी देने की ज़रूरत नहीं है, वही चीज़, ठीक है। Bearing tree should be irrigated regularly. जिनमें फ्रूट फ्लोवरिंग हो रही होती है, जहाँ कह लो कि फ्रूटिंग स्टार्ट हो रखी होती है, ऐसे फलों में मैच्योरिटी तक लगभग 10 से 15 दिनों के अंतराल पर सिंचाई करते हैं, ठीक है, रेगुलर सिंचाई की आवश्यकता होती है। Plant should be given rest for stopping irrigation at least two to three month before flowering.
For maximum fruit and bud development. क्या करते हैं कि जैसे बाहर ट्रीटमेंट करते हैं तो इसमें भी एक तरीके का बाहर ट्रीटमेंट किया जाता है। जिन पौधों में अल्टरनेट बेरिंग की समस्या रहती है ना, उनमें भी बाहर ट्रीटमेंट किया जाता है। तो इसमें करते हैं क्या है कि लगभग फ्लावरिंग आने से अपने को पता है कि अब फ्लावर बड डिफ्रेंशिएशन होना है, उससे दो से तीन महीने पहले पानी को बंद कर दिया जाता है, बाग में पानी नहीं दिया जाता। और जैसे ही तीन महीने बाद पानी देते हैं बाग के अंदर तो सारा का सारा जो बाग होता है वो फलन में आ जाता है, पुष्पन होने स्टार्ट हो जाता है, बहुत ज़्यादा मात्रा में पुष्पन होता है इससे, ठीक है। तो इसे बाहर ट्रीटमेंट भी कह सकते हो। तो दो तीन महीने पहले फ्लावरिंग के पानी को रोक देते हैं, फिर पानी देते हैं। अंडर ड्रिप प्लांट में भी applied with forty litre per tree twice a week. जो ड्रिप इरिगेशन के अंदर लगभग पौधे को एक वीक के अंदर, एक सप्ताह के अंदर चालीस लीटर पानी दो बार देने की आवश्यकता होती है, दिया जाता है। Interculture operations, interculture intercropping can be done in pre bearing period to keep the weed under control and to get some additional income. Interculture operations ज़्यादातर जब पौधा बियरिंग के अंदर नहीं होता, शुरुआती साल होते हैं या फिर तब किया जाता है, जिससे कि एक तो वीड की ग्रोथ को सप्रेस किया जा सके, जो बीच में खाली जगह वहाँ वीड उगेंगे उसको सप्रेस करने के लिए, या फिर कुछ अपने इनकम पैदा करने के लिए, ठीक है, आमदनी बनाने के लिए। तो फालसा, पपाया, पाइनएप्पल और कुछ वेजिटेबल्स को इंटरक्रॉप के रूप में उगाया जाता है। फालसा, पपाया और पाइनएप्पल तो हमेशा जो फिलर प्लांट होते हैं उसकी तरह कल्टीवेट किए जाते हैं। आम के अंदर स्पेसिंग काफ़ी ज़्यादा होती है, लगभग दस दस के ऊपर पौधे लगे हुए हैं, दस मीटर इंटू दस मीटर के ऊपर, तो काफ़ी अंदर गैप होता है जब पौधा छोटा होता है तो, ठीक है। तो अंदर जो बीच वाली खाली जगह है वहाँ पे प्लांटिंग की जाती है, इंटरक्रॉपिंग की जाती है। Cover crop like sun hemp, dhaincha, cowpea, cluster bean etcetera can also be grown during rainy season and ploughed into soil before end of the rains. जो कवर क्रॉप है, यानी कि वीड की ग्रोथ को रोकने के लिए जो कवर, ज़मीन को कवर करने के लिए जो फसलें उगाई जाती हैं, उसमें ग्रीन मैन्योर वाली फसलें जैसे ढैंचा है, सन हेम्प है, इनको उगाया जाता है। और जैसे ही बरसात का एंड होने वाला होता है उससे पहले ही ज़मीन में मिला दी जाती हैं, ठीक है, जिससे कि ये गल के ज़मीन में पोषक तत्व दे सके पौधे को। Land should be ploughed twice in a year during June और अक्टूबर। लैंड की जो प्लाउइंग है खाली जगह की, दो बार की जाती है, जून के अंदर और दूसरी अक्टूबर के अंदर। Weed management, manual cultivation is not recommended as it is disturb active roots. मतलब जो पौधे के आसपास जड़ वाला क्षेत्र होता है वहाँ पे मैनुअल वीडिंग नहीं करते, कोशिश की जाती है कि कोई हर्बिसाइड यूज़ किया जाए। Weed killer with a heavy mulch में quite effective to control controlling weeds.
मल्चिंग करना भी वीड को रोकने का एक अच्छा प्रभावी उपाय है, ठीक है। आप मल्चिंग कर सकते हो जो पौधे के चारों तरफ वाली जगह है, इससे दो तीन और भी फायदे होंगे, मॉइस्चर भी कंजर्व रहेगा, ठीक है। जो स्पंजी टिश्यू वाली प्रॉब्लम है उससे भी काफ़ी हद तक इससे बचाव हो जाता है, क्योंकि हीट सीधी, जो सूरज की रोशनी कह लो या हीट होती है वो सीधी ज़मीन के अंदर नहीं पड़ेगी, ज़मीन गर्म नहीं होगी, जिससे फ्लक्स का निर्माण नहीं होगा और स्पंजी टिश्यू वाली समस्या नहीं आएगी। तो ज़मीन को ज़्यादातर कवर करना ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है जब पौधा छोटा होता है। बड़ा हो जाता है तब तो वो अपने आप कनोपी उसकी ढक लेती है उसको पूरे क्षेत्र को, तो स्पंजी टिश्यू वाली नहीं रहती, पर जो मल्चिंग है काफ़ी इफेक्टिव रहती है। Weed can be controlled by application of 4 kg per hectare atrazine, oxyfluorophen जिसको गोल के नाम से भी आता है, 800 milligram per hectare as pre emergence. मतलब अगर वीडीसाइड पहले डालना है, वीड उगने से पहले भी आप अप्लाई कर सकते हो एट्राजीन को, ठीक है। और अगर आप पोस्ट इमरजेंस यूज करना चाहते हो, मतलब उग गए हैं वीड, तब तब आप इसको ग्रामैक्सोन जिसको पैराक्वाट कहते हो, इसको आप दो लीटर पर हेक्टर उगने के बाद वीड के ऊपर आप छिड़काव कर सकते हो वीड के कंट्रोल के लिए, ठीक है, खरपतवारों के नियंत्रण के लिए। प्रूनिंग एंड ट्रेनिंग, मैंगो के अंदर वैसे ट्रेनिंग प्रूनिंग ज़्यादा अलाउ नहीं है, नहीं करनी चाहिए। अगर कोई डिजीज्ड ब्रांच है या सूखी हुई शाखा है उसको काट देते हैं टाइमली, जैसे ही मिल दिखाई देती है। इसके अलावा जब पौधा यंग होता है, लगभग दो से तीन साल तक इसमें ट्रेनिंग की जाती है, जिससे कि पौधे का अच्छा फ्रेमवर्क बन जाए, पौधा अच्छी स्ट्रक्चर ले ले, ठीक है, उसकी शेप अच्छी रहे, दोनों उसका बैलेंस बना रहे पौधा, ठीक है। उसके लिए शुरुआत साल में करते हैं, बाद में कोई ट्रेनिंग प्रूनिंग इसमें नहीं करते। Flowering and fruit set, flower bud difference, flower bud formation take place two to three month period to flowering, ठीक है। लगभग फ्लावर बड का बनना, जो मैंने फ्लावर बड डिफ्रेंशिएशन कहा था, वो लगभग दो से तीन महीने पहले होता है फ्लावरिंग के। और flowering occur from November to December to February March, मतलब कुछ किस्मों के अंदर नवंबर दिसंबर के अंदर और कुछ किस्मों में फरवरी मार्च तक ये लोकेलिटी और वैरायटी के हिसाब से कंटिन्यू चलता रहता है। जैसे नॉर्थ इंडियन कंडीशन के अंदर फरवरी मार्च के अंदर ज़्यादातर फ्लावरिंग होती है अपने, पर कुछ क्षेत्रों में ये नवंबर दिसंबर के अंदर भी फ्लावरिंग होती है। मतलब वो लोकेलिटी और वैरायटी के ऊपर डिपेंड करता है कि कब उसमें फ्लावरिंग होगी। जैसे निरंजन मैंने बताया था, मधुलिका थी, ये ऑफ सीजन है, तो इनमें नवंबर दिसंबर से भी पहले फ्लावरिंग होती है, ठीक है। डिपेंडिंग अपॉन, इसके अलावा flowers are polygamous, sex ratio can be improved by application of N A A two hundred P P M at flower bud differentiation या flower initiation stage. Polygamous sex ratio मतलब जो हर्माफ्रोडाइट से उसके दूसरे ऑर्गन का, जैसे मेल है इसमें पाए जाते हैं, ठीक है, उनका रेशो को इम्प्रूव करने के लिए, मतलब फीमेल फ्लावर कह लो या फिर हर्माफ्रोडाइट फ्लावर ज़्यादा मात्रा में पैदा हों, इसको बढ़ाने के लिए नेप्थलिक एसिटिक एसिड का दो हज़-, दो सौ पी पी एम का स्प्रे किया जा सकता है कि इसमें हर्माफ्रोडाइट फ्लावर ज़्यादा मात्रा में लगे। Harvesting and yield. Stage two of harvesting is very important which will be indicated by, मतलब जो स्टेज होती है हार्वेस्ट तोड़ने की, कि भाई अपने ऐसे तो है नहीं कि फल ये पौधे पे ही पकेंगे क्योंकि क्लाइमेटिक है, ठीक है, तो इनको तोड़ना है फिर इसको पकाना है। तो मैच्योरिटी कह लो जहाँ एक तरीके की एक ऐसी अवस्था कि कब उनको तोड़ा जाए, बहुत ही ज़रूरी होता है कि अपने को पता हो कि ये इस टाइम तोड़े जाएंगे। तो स्टार्टिंग पहला तो है इसमें कैसे ऑब्जर्व करेंगे, स्टार्टिंग ऑफ कलर डेवलपमेंट, थोड़ा सा जो डार्क ग्रीन कलर होता है वो लाइट येलोइश कलर का होने लग जाता है, कलर डेवलपमेंट होने लग जाता है। इसके अलावा falling of one of two fruit from the plant, पौधे से एक दो फल नीचे गिरने स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है, तो ये भी मान लिया जाता है कि फल अब तोड़ने लायक हो गए हैं। इसके अलावा स्पेसिफिक ग्रेविटी वन से लेके वन पॉइंट ज़ीरो टू किस्मों के हिसाब से होती है, बहुत ही रिलायबल भी होती है, ठीक भी रहती है, ठीक है, ये भी कर सकते हो। Mango normally takes 90 to 120 days from fruit set to maturity. आम के अंदर लगभग 90 से 120 दिन का टाइम लगता है जब फल सेट होता है, लगता है, बनना स्टार्ट होता है, मतलब उसमें पॉलिनेशन होने के बाद फल सेट होना स्टार्ट होता है, और उसके बाद से लेके जब वो मैच्योर होता है लगभग 120 दिन का टाइम लेता है। Harvesting is done using pole harvester without causing any damage to the fruit. जो हार्वेस्टिंग करते हैं पोल हार्वेस्टर से करते हैं, मतलब एक लंबा सी कह लो कि एक लंबा सा पोल होता है, उसके ऊपर एक जाली नेट लगी रहती है उसके साथ ही, और ऊपर एक कह लो कि काटने वाला कटर लगा रहता है, तो उसमें फल उस जाली के अंदर गिरते रहते हैं, मतलब नीचे ज़मीन पे नहीं गिरते, जैसे दो तीन फल उसके अंदर जाली के अंदर आ जाते हैं, फिर उनको निकाल लिया जाता है। अगर आपने उसको सीधा कोई चाहें कि भाई उसको नीचे गिराते रहेंगे फलों को तो उसमें डैमेज हो जाएंगे फल सारे के सारे, तो उनमें किसी में कोई कट लग जाएगा, कोई इसमें इंजरी हो जाएगी, तो जब पकाएंगे तो वो गलने स्टार्ट हो जाएंगे। तो ज़्यादातर जो फल तोड़े जाते हैं वो पोल हार्वेस्टर से तोड़ते हैं, फिर उसके बाद उनको पकाते हैं, ठीक है। Mango graft comes to bear bearing in about two to three years, but commercial yield can be uh, had from eight to ten year and may continue up to forty to sixty years. जो मैंगो के अंदर बेयरिंग स्टार्ट होती है लगभग दूसरे से तीसरे साल फल देना स्टार्ट कर देता है लगभग लगभग आम का वृक्ष पर, ग्राफ्टेड पौधों की बात है वैसे, ठीक है, बीजू पौधे की नहीं, ग्राफ्टेड है तो जो भी किस्में हैं तो, और परंतु ये आठ से दसवें साल तक तो ये इकोनॉमिक यील्ड देना स्टार्ट करता है, मतलब एक अच्छी उपज देने लग जाता है कि जब आपको बचना स्टार्ट हो जाता है पैसा, और लगभग चालीस से साठ साल तक ये फल देता है आम का वृक्ष। एवरेज यील्ड है जो आम की आठ टन पर हेक्टर ठीक है, नहीं तो वैरायटी के हिसाब से भी होती है, कुछ किस्मों की ज़्यादा है, कुछ किस्मों की कम होती है, तो ये चेंज होती रहती है। लोकेलिटी के हिसाब से भी कई बार ऑफ ईयर ऑन ईयर के हिसाब से भी चेंज होती रहती है। Thank you.